हाल ही में संपन्न हुए उत्तर प्रदेश राज्य मान्यता प्राप्त संवाददाता समिति के चुनाव में जीते हुए प्रत्याशियों को प्रमुख सचिव सूचना संजय प्रसाद और सूचना निदेशक शिशिर सिंह ने निर्वाचन आयोग की मौजूदगी में जीत का प्रमाण पत्र सौंप दिया। लोक भवन के अपने कार्यालय में जीत का प्रमाण पत्र देने के दौरान संजय प्रसाद और शिशिर सिंह ने जीते हुए प्रत्याशियों को आश्वस्त किया कि मीडिया कर्मियों को आवास और पेंशन समेत कोई भी समस्या समिति द्वारा उनके संज्ञान में लाई जाएगी तो तय समय में उसका समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। इस बीच जीत का प्रमाण पत्र पाए प्रत्याशियों से HornbillTV ने खास बातचीत की। सभी ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
अभी हाल ही में संपन्न हुए उत्तर प्रदेश राज्य मान्यता प्राप्त संवाददाता समिति के चुनाव में आज जो जीते हुए प्रत्याशी थे उनको आज प्रमाण पत्र दिए गए हैं। प्रमुख सचिव सूचना संजय प्रसाद और शिशिर शिशिर सिंह की मौजूदगी में सभी को प्रमाण पत्र मिले। आप देख सकते हैं ये नवनिर्वाचित सदस्य हैं, आप उपाध्यक्ष हैं। अभी हम इनसे बात करेंगे। इनको निर्वाचन प्रमाण पत्र मिला है उत्तर प्रदेश राज्य मान्यता प्राप्त संवाददाता समिति का है, जिसके चुनाव भी हाल ही में संपन्न हुए थे। जीत के बाद ये प्रमाण पत्र मिलता है। आप सभी को लोक भवन में ये प्रमाण पत्र वितरित किए गए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं संवाददाता समिति के पहले संवाददाता समिति के जो महा संवाददाता समिति के सचिव हैं, हम पहले उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत बधाई आपको भरत जी। जिस तरह से ये चुनाव हुआ है पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ हुआ है, और सबसे बड़ी बात है कि आपको एक अहम जिम्मेदारी, बड़ी जिम्मेदारी मिली है। और इस माहौल में जब पत्रकारों पे तमाम तरह की बातें हो रही हैं, तमाम तरह के उन पर फर्जी मुकदमे लिखे जा रहे हैं, तमाम तरह के उन पर हमले हो रहे हैं, इन चीज़ों को कैसे, क्योंकि बड़ी उम्मीदें लगाई थी लोगों ने, इतना बड़ा चुनाव हुआ था, काफ़ी लोगों ने आपको यहाँ पहुँचाया, तो कैसे उन पत्रकारों की उम्मीदों पर आप खरा उतरेंगे?
अनु भैया, पहले तो अपना आपका ये चैनल है ऑनरेबल टीवी, तो बहुत बहुत बधाई कि आप लोग ने इतना सम्मान दिया बात करने के लिए। ये जो आपने कहा कि जो हमले हो रहे हैं रिपोर्टर्स पर और उनकी जो परेशानियां हैं, उसको जो भी शासन प्रशासन है और जो गवर्नमेंट के जो अहम लोग हैं उनके साथ उस पर बात करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे उनसे कि और आगे ऐसी स्थिति उत्पन्न ना हो, किसी भी सम्मानित जो हमारा रिपोर्टर है उसके उसके सम्मान को कहीं से ठेस ना पहुंचे और उसको कहीं से कोई उसकी दिक्कत ना हो, बल्कि सरकार से हम ये अनुरोध करेंगे कि उसका भविष्य और उसके परिवार का भविष्य सुरक्षित हो, जिससे सरकार उसका सहयोग करे और जर्नलिस्ट सरकार का सहयोग करे।
अच्छा, आपको एक टीम भी मिली है, बहुत बड़ी टीम है आपके साथ, सदस्य हैं, उपाध्यक्ष हैं, संयुक्त सचिव हैं। टीम वर्क आपने सुना था, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कहते हैं टीम वर्क अगर है, बढ़िया टीम है आपके साथ, तो यूपी का विकास हुआ। अगर टीम वर्क अच्छी है आपकी तो जाहिर सी बात है पत्रकारों की जो समस्याएं हैं, जो जेन्युइन है, उनकी समस्याओं का समाधान होगा। तो एज ए टीम कितना आप, कितना इंपॉर्टेंस मांगते हैं टीम के सदस्यों को?
देखिए अनु भाई, ऐसा है कि टीम कितना भी अच्छी हो, अगर उसका लीडर अच्छा नहीं है, लीडर में सामंजस्य नहीं है, लीडर अगर प्रशासक नहीं है, लीडर अगर आ, उस पर निश्चल होकर काम नहीं करना चाहता है, तो टीम कितनी भी अच्छी हो टीम काम नहीं कर सकती। क्योंकि हम कई हम पिछले संगठन में रहे हैं और कई बार पदाधिकारी रहे हैं, लगातार नीचे से ऊपर तक आए हैं। तो जो महाराज जी कह रहे हैं वो बात मैं लगभग 25 साल से उस पर मैं काम कर रहा हूँ। तो ये टीम काम, टीम अच्छी हो ना हो, उसको अच्छा बना के हम आगे प्रस्तुत करेंगे कि जिससे वो जर्नलिस्टों के लिए बहुत अच्छी साबित हो और एक मील का पत्थर बने हो।
आप भरत सिंह हैं, सचिव हैं मान्यता प्राप्त संवाददाता समिति के उपाध्यक्ष हैं, हमारे साथ मौजूद हैं अविनाश मिश्रा जी। सर, बड़ी जिम्मेदारी है, कैसे इस जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे आप?
देखिए अनूप जी, उत्तर प्रदेश जो राज्य मान्यता प्राप्त संवाददाता समिति है, हमारे जो पुराने जर्नलिस्टों ने इसकी नींव रखी है और इसको जो इसकी जो पुरानी बड़ी अच्छी इसकी जो इन्होंने अच्छे कार्य किए हैं, उसको हम लोग, हमारी पूरी समिति इसको बढ़ाने का कार्य करेगी। पत्रकारों के जो भी ऐसे हित हैं, हम उस पर सारी समिति उस पर अडिग है। और जो पहली कार्य समिति की बैठक हुई थी, मुद्दे जो भी प्रमुख रूप से उनके पेंशन के हैं, उनके आवास से संबंधित है, स्वास्थ्य से संबंधित हैं, ऐसे मुद्दे हैं, वो सारे मुद्दे हमारी समिति ने डिस्कशन हुए हैं। उनको एक उचित फोरम पे मुख्यमंत्री और उनके प्रमुख सचिव के स्तर पे उठाया गया है। और आज जो ये प्रमाण पत्र मिले हैं, आज भी हम लोगों ने सबने मिलके जो पत्रकारों की प्रमुख समस्या है उनके सामने संज्ञान रखा है। उन्होंने कहा है कि पूरा एक क्रमबद्ध तरीके से लाइए, हम सब समस्याओं को सुनेंगे। सरकार पत्रकारों के साथ है। और प्रमुख सचिव साहब जो अपने प्रमुख सचिव हैं सूचना के, उन्होंने कहा है कि पत्रकारों के हितों को पूरा संरक्षण दिया जाएगा।
अच्छा अविनाश जी, जैसे एक सवाल मेरा ये है, जैसे सरकार बनने के बाद गोरखपुर के जो पत्रकार थे उनको आवास मिले, लेकिन यहाँ पर ये जो पत्रकार उससे वंचित रह गए, आखिर ऐसी कौन सी वो कमी रही है और उस कमी को कैसे दूर करेंगे कि भाई बहुत बड़ी समस्या होती है, पत्रकार के पास ज़्यादा कोई आय का स्रोत नहीं हो, साधन नहीं होता है, तो उनके सामने ऐसे में एक आजीविका के साथ साथ घर बनाना भी, एक आशियाना बनाना भी बहुत बड़ा चैलेंज रहता है। तो गोरखपुर के पत्रकारों की तरह यहाँ के पत्रकारों को कैसे वो सुविधा दिलाएंगे?
मैं आपको याद दिला दूं कि उत्तर प्रदेश में पत्रकारों के लिए अलीगंज योजना बनी, वहाँ पे हमारे बहुत सारे पत्रकारों को आवास मिले हैं, प्लाट मिले हैं। उसके बाद गोमती नगर योजना बनी, वहाँ बहुत सारे उसके बाद फिर लालजी टंडन जी आए, जो लोग छूट गए थे उसके बाद उनको फिर प्लाट दिए गए।
2017 के बाद से नहीं मिले।
अब माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने, योगी जी के सामने प्रस्ताव रखा गया है। अब उनके सामने मामला, क्योंकि कोरोना काल आ गया था, सरकार ऐसी विपदा में खुद ही व्यस्त थी, अब उस पर भी हमारी समिति बात करेगी। अभी उस मुद्दे पर बात हुई है समिति पे, आवास समिति पे भी बात हुई है। और जो भी हमारे ऐसे पत्रकार हैं जिनके पास आवास नहीं है, तो जो एक पत्रकारों के आवास खाली हैं, तो हमारी समिति ने वो भी बात की है कि उस पुल में उनको रखा जाए। करीब दो दर्जन तीन दर्जन जो आवश्यक हैं, जिनके लिए जो जिनको आवास बंद पड़े हुए हैं, उनके लिए भी समिति ने बात की है। तो पत्रकारों के हितों को समिति पूरे कंधे से कंधा लगा के सरकार के उसमें मुद्दे रख रही है। और किसी भी मुद्दे को अभी पिंटू जी हमारे एक फोटोग्राफर थे वरिष्ठ, ख़त्म हुए थे, तो उनकी पत्नी और एक बेटा है, परिवार उनका बहुत ही उनकी दिक्कत है पारिवारिक आर्थिक रूप से, उस दिन भी समिति में रखा है। और हम आई समिति और सब लोगों ने, पत्रकारों ने प्रेस क्लब में भी उनका श्रद्धांजलि आयोजन की थी, उसमें भी लोगों ने जो मदद कर पाए पत्रकार, उन्होंने भी किया है। और आज प्रमुख सचिव महोदय की बैठक में भी हमारी समिति ने बात की है कि उस पर फोटोग्राफर को भी उचित मदद दिलाई जाए। उन्होंने कहा कि आप एप्लीकेशन लाइए, कुछ फॉर्मेलिटी है वो हो जाएंगी, तो उन्होंने उसको कहा कि हम करवाएंगे, उनको मदद करवाएंगे।
जाहिर सी बात है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी जिस तरह से आप कह रहे हैं, उस जिम्मेदारी चाहे जितनी बड़ी हो, चाहे जितना चैलेंज हो, लेकिन उस जिम्मेदारी को निभाया जाएगा ताकि जितने भी पत्रकार साथी हों वो निराश ना हो, उनके परिवार वाले निराश ना हो। हमारे साथ समिति के सदस्य हैं वहीद अब्दुल वहीद जी। अब्दुल वहीद जी, आमतौर पे ये होता है कि जो जितने बड़े पदाधिकारी होते हैं वो सदस्यों की सुनते नहीं, वो अपनी ही राग अलापते रहते हैं, जैसा पिछले उसमें हुआ है। तो आप एज ए सदस्य, सीनियर सदस्य हैं, कैसे सामंजस्य बनाएंगे अपने जो वरिष्ठ हैं, चाहे उपाध्यक्ष हो या सचिव हो या अध्यक्ष हो, बड़ी जिम्मेदारी है, ये भी सदस्यों की भी जिम्मेदारी होती है, कैसे सामंजस्य बैठाएंगे?
देखिए, इस बार जो 21 की कार्यकारिणी चुनी गई है, सबसे पहले तो मैं उनको बधाई दूंगा। और इस बार कहीं ना कहीं हमारे बीच में सचिव के रूप में भारत सिंह जी आए हैं, अध्यक्ष के रूप में हेमंत तिवारी आए हैं। दूसरी बात मैं चाहूँगा, कहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि उत्तर प्रदेश सरकार आम जन हित की जो काम कर रही है उसमें पत्रकार भी उन्हीं जनता के बीच में रहता है, तो हमारी सरकार भी पत्रकार हितों को लेकर संवेदनशील है। सवाल है कि वहाँ तक बात पहुँचनी चाहिए। आज भी माननीय डायरेक्टर महोदय से, प्रमुख सचिव महोदय से बातचीत हमारे वरिष्ठ पदाधिकारियों ने करी है। उन्होंने वादा किया है कि माननीय मुख्यमंत्री जी से को से आपकी 21 कार्यकारिणी की हम मुलाकात कराएंगे। आप लोगों के जो भी जनहित, पत्रकार हित के मुद्दे आप लिख के दीजिए। आज प्रमुख सचिव ने भी यही कहा है कि मैं एक एक बिंदुओं पर गंभीरता से विचार करते हुए पत्रकार हितों की पूरी बात मानी जाएगी।
अगर आप हमारी सरकार की चीज़ों को जनता तक पहुंचा रहे हैं तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि आपकी जो जन समस्याएं हैं या पत्रकार हित की बात है उनको भी हम प्रमुखता के आधार पर हल कराएं।
चलिए, आपने अब्दुल वहीद जी को सुना, भरत सिंह जी को सुना, अविनाश मिश्रा जी को सुना। सबका सबका एक संकल्प है। संकल्प ये है कि पत्रकारों की जो समस्याएं हैं उनका समाधान हो, किसी तरह की उन पर दिक्कत ना हो। पत्रकारों पे जो फर्जी मुकदमे लिखते हैं या उनका किसी भी तरीके से जो उत्पीड़न होता वो किसी तरह का ना हो। इस संकल्प के साथ नवनिर्वाचित सदस्यों ने आगे बढ़ने की ठानी है कि कभी कोई भी परेशान, अब कोई भी पत्रकार परेशान भविष्य में नहीं होगा। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सैनी के साथ अनुज चौधरी, HornbillTV लखनऊ।